सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम बोल कुमार और आप देख रहे हैं Gyan Tech Support YouTube channel. So दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि fl studio mobile के अंदर ऑल लिमिटेड सैंपल को कैसे ऐड कर सकते हैं। दोस्तों उस वीडियो में जो है बहुत सारे भाई लोगों को कमेंट आया कि भाई fl studio mobile जो है अपडेट करने के बाद एफ एल यूजर फाइल और इमेज लैंड जो डॉट कॉम फाइल होता है वो शो नहीं कर रहा है, तो हम जो है कैसे fl studio mobile के अंदर सॉन्ग या फिर सैंपल को ऐड कर सकें। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में जो है मैं हंड्रेड वन परसेंट मैं आपको बता रहा हूँ कि आप किसी भी तरह का सैंपल या फिर song F L studio mobile के अंदर ऑल लिमिटेड ऐड कर सकते हैं। तो इस वीडियो को जो है लगातार आप जरूर देखिएगा। तो दोस्तों सारा कुछ बताना इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहें और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल पे fl studio mobile से रिलेटेड वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो दोस्तों चलिए अपने मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं, उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं। सो दोस्तों फाइनली मैं आ चुका हूं अपने fl studio mobile के अंदर और दोस्तों सबसे पहले तो मैं यहां पे आपको वर्जन दिखा देता हूं कि इसका वर्जन क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये इसका अभी जो फिलहाल न्यू वर्जन चल रहा है four point five point seven G का, वही वर्जन में मैं ये काम करने वाला हूँ, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरे अंदर जो है कितना सैंपल ऐड किया गया है। तो चलिए हम यहाँ से प्लस पे जाते हैं। प्लस पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऑडियो क्लिप पे जाते हैं। ऑडियो क्लिप पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम माई फोल्डर पे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे माई फाइल्स पे जाते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे और यहाँ पे माई सैम्पल्स पे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद जैसे मैंने क्लिक किया आप देख सकते हैं यहाँ पे इम्पट्टी दिखा रहा है, यहाँ पे कोई भी सैंपल ऐड नहीं किया गया, ठीक है। दोस्तों इसके अंदर सैंपल ऐड था लेकिन मैं सारा कुछ को डिलीट कर दिया हूँ और आपके सामने लाइव यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ fl studio mobile के अंदर, वो भी ऑल लिमिटेड सैंपल, ठीक है। तो चलिए यहाँ से आपको करना क्या होगा, यहाँ से बैक आ जाना होगा और यहाँ पे दोस्तों मैं एफ एल स्टूडियो से निकल जाता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों जो भी सैंपल आप fl studio mobile के अंदर डालना चाहते हैं उस सैंपल पे सिंपली आपको जाना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक फोल्डर बना के रखा हूँ जिसके अंदर कुछ सैंपल है, आप देख सकते हैं, all DJ Malay music top pack, ठीक है। और इसके अंदर जो दोस्तों बहुत सारे सैंपल हैं और इसके अंदर और भी मैं इस सैंपल को ऐड करूँगा, ठीक है, आपके सामने, और आपके सामने सारा कुछ यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों इसके अंदर जो है कुछ सैंपल है जो कि, अ, सॉन्ग रिमिक्स करने का टाइम आ, काम आता है, जो कि एक सौ छियासी है, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ फोल्डर डालेंगे और कुछ ढोलकी लूप्स डालेंगे, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं ये जो ऑल ढोलकी लूप्स है इस पे मैं जाता हूँ और इसके अंदर दोस्तों यहाँ पे चार फाइल है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे फोर फाइल है, यहाँ पे चार फाइल है। चारों फाइल को हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और इसको कॉपी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया, उसके बाद यहाँ पे कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ से बैक आते हैं, ठीक है।
और बैक आने के बाद दोस्तों हम उस फोल्डर में जाते हैं जिसको मैं ऐड करने वाला हूँ fl studio mobile के अंदर, और इस फोल्डर में सारा sample को मैं डाल दूंगा। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, उसके बाद यहाँ पे पेस्ट पे क्लिक करता हूँ और ये पेस्ट हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम लेगा दोस्तों और यहाँ पे ये पेस्ट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों देखिए यहाँ पे अगर आप टाइम नहीं दीजिएगा तो आपको मालूम नहीं पड़ेगा कि ये कैसे सारा कुछ हुआ, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, ठीक है, ताकि आप लोग को दिक्कत ना हो आगे चल के। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि इस फोल्डर के अंदर ये मेरा ये जो जितना भी चार फोल्डर मैंने डाला था वो भी डल, डल चुका है और इसके अंदर जितना भी sample था वो सारा कुछ यहाँ पे शो कर रहा है। अब दोस्तों इसी फोल्डर को हम fl studio mobile के अंदर सारा sample के साथ ऐड करने वाले हैं। उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से फिर से आपको बैक आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है ओपन कर लेना है अपने जो है आर ए आर फाइल को, ठीक है। ये जो आर ए आर एप्लीकेशन है यानी ये रार एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन को आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कर लेना होगा। तो हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस टाइप से आपको देखने के लिए मिलेगा, यानी आपका जो फाइल मैनेजर है ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों उस फोल्डर पे जाना है जिस फोल्डर के अंदर जो है आप sample को ऐड किए हैं यानी डाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मेरा फोल्डर आ चुका है जिसका नाम है all DJ Malai music top pack, ठीक है। अब इसके अंदर आपको करना क्या है दोस्तों, इसके अंदर ये जो टिक है यानी ये जो डब्बा है इसको यहाँ पे टिक कर लेना है। यहाँ पे ये टिक हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, ये जो प्लस का आइकन है ऊपर की तरफ, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है जीप पे क्लिक कर लेना है, क्योंकि ये रार पे ऑटोमेटिक रहेगा तो आप इसको जो है आपको जीप पे क्लिक करना है। और जीप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ओके का बटन मिलेगा, तो सिंपली ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैं ओके पे क्लिक कर चुका हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है सारा sample मैं एक फोल्डर में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा टाइम लेता हूँ और यहाँ पे कन्वर्ट होने देता हूँ ताकि आप लोग को यहाँ पे पूरा का पूरा खेल समझ में आ जाए कि ये fl studio mobile के अंदर सारा कुछ कैसे ऐड कर सकते हैं, sample हो, सॉन्ग हो या फिर किसी भी तरह का प्रोजेक्ट, ठीक है। और अगर आप वीडियो को स्किप कर देते हैं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आने वाला, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि सारा जो हमारा sample था वो एक जी फाइल में कन्वर्ट हो चुका है। अब हम fl studio mobile के अंदर सारा sample को आपके सामने ऐड करने वाले हैं। उसके लिए दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब ओपन करना है fl studio mobile को। यहाँ पे दोस्तों आपके सामने fl studio mobile open हो चुका है। अब हम इसको करेंगे न्यू और आपके सामने इम्पोर्ट करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से न्यू इम्पोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे सारा कुछ न्यू हो चुका है। अब दोस्तों आपको sample kaise add करना है, उसके लिए दोस्तों sample add करने के लिए यहाँ पे इस आइकन पे क्लिक करना होगा। इस आइकन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे न्यू दिखेगा, सेव दिखेगा और यहाँ पे इंपोर्ट आपको दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों इंपोर्ट वाले पे आपको क्लिक कर लेना है। इंपोर्ट वाले पे क्लिक करने के बाद आपका फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा और नहीं भी होता है तो आपको इस आइकन पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको अपना डिवाइस शो कर दिया जाएगा। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है।
नीचे की तरफ आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका जी फाइल जो होगा ये शो कर दिया जाएगा, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे इसका टाइमिंग देख सकते हैं बारह बज के चौदह मिनट और ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो रहा है। अब दोस्तों आपको करना है क्या, इस पर आपको क्लिक करना है और ये FL studio mobile के अंदर ऐड हो जाएगा। तो चलिए हम आपके सामने क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ये इंपोर्ट होना स्टार्ट हो चुका है। फाइनली इंपोर्ट हो चुका है। अब यहाँ पे एस पे क्लिक करना है। एस पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा और प्रोसेसिंग लेगा और ये फाइनली जो है यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा fl studio mobile के अंदर। उसके बाद यहाँ पे एक और पॉपअप आएगा तो इसको आपको कीप पे क्लिक कर देना है और ये फाइनली हमारा जितना भी sample था fl studio mobile के अंदर ऐड हो चुका है। चलिए हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे मैं प्लस पे क्लिक करता हूँ। प्लस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम ऑडियो क्लिप पे जाते हैं। ऑडियो क्लिप पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे माई फाइल्स पे जाते हैं। माई फाइल्स पे जाने के बाद नीचे आएंगे और यहाँ पे माई sample पे क्लिक कर लेते हैं। माई sample पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये फोल्डर आ चुका है और इसके अंदर जितना भी sample है वो सारा कुछ यहाँ पे आ चुका है, आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पे मैं कुछ sample आपको सुना भी देता हूँ, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो चार फोल्डर मैंने डाला था उसके भी आप sample सुन सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद और भी है यहाँ पे तीन फाइल, उसका भी मैं सुना देता हूँ, ठीक है। तो ऐसे करके दोस्तों आप जितना चाहें उतना sample को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। मैंने बताया कि जैसे कि आप एक फोल्डर के अंदर जितना भी sample, जितना भी फाइल्स डालना चाहते हैं वो सारा कुछ को एक फोल्डर के अंदर डाल देना है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे मैं एक ही फोल्डर के अंदर, जैसे कि मैंने लिखा था all DJ Malai music top pack, ठीक है, ये फोल्डर के अंदर मैंने बहुत सारे sample को ऐड किया है और करने के बाद इसको जो है जी फाइल में कन्वर्ट करके fl studio mobile के अंदर आपके सामने ऐड कर दिया हूँ, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से दोस्तों आप भी कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो लाइक करें और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।